Hello friends, welcome back to my channel. तो आज हम जा रहे हैं भद्राचलम टू hyderabad कुछ पर्सनल काम से, और इसी बहाने थोड़ा घूमना भी हो जाएगा।
तो हम हैं बस में, भद्राचलम से जा रहे हैं कोत्तागुड़म, ट्रेन पकड़ना है वहाँ पे। भद्राचलम से भद्राचलम रोड है 1 आवर का डिस्टेंस, वहीं से आपको ट्रेन स्टेशन मिलेगा। तो अभी बस निकलने ही वाले हैं।
और साथ साथ ये भी देखेंगे कि अकेली लड़की को इंडिया में ट्रैवल करना कितना सेफ़ है। ये पूरा ट्रैवल सीरीज़ होगा मोस्टली 28 आवर्स का, 4.5 जाने के लिए, 4.5 आने के लिए, तो 19 आवर्स का वहाँ स्टे रहेगा। क्या क्या करते हैं चलिए देखते हैं।
यहाँ से क्रॉस करके आना है। तो हम पहुंच गए हैं सिकंदराबाद। टाइम से पहले ही ट्रेन आ गया था। सुबह होने का वेट करेंगे 1-2 घंटे, मोबाइल चार्ज कर लेते हैं वेटिंग हॉल में, फिर देखेंगे कहाँ घूमना जाना है।
सुबह के 7 बज रहे हैं। वेटिंग हॉल में नींद लग गया था और फ्रेश होके बाहर निकलते।
सो मैंने डे पास ले लिया है, 24 आवर्स तक वैलिड रहता है ये, और 100 रुपीज़ का है ये टिकट। आपको कोई भी बस में या फिर कोई भी ट्रैवल एम्प्लॉय देगा। You can change any bus, कितने बार भी चढ़ना उतरना 24 आवर्स तक। I thought ये बेस्ट है क्योंकि लग ही जाता है 100 रुपीज़ कहीं पे भी।
यदि आप आर्ट कलेक्शन में इंटरेस्टेड हैं तो Salar Jung museum best place होगा, जो दुनिया के सबसे बड़े म्यूजियम्स में से एक है।
Charminar Hyderabad की सबसे प्रसिद्ध इमारत है। यह एक घातक प्लेग के अंत का जश्न मनाने के लिए मोहम्मद कुली कुतुब शाही द्वारा 1591 में बनाया गया था।
तो आ गए हम charminar. सुबह का वक्त है,
charminar के ठीक 200 मीटर दूर पे बस स्टॉप है, जहां पे आपको बसेस आने जाने के लिए मिल जाएंगे इजीली।
आप चाहे तो इसका ऊपर टिकट लेके चढ़ भी सकते हैं। यहाँ से पूरा hyderabad दिखता है। यहाँ पे किसी का प्री वेडिंग शूट भी हो रहा है हालांकि। तो आप टिकट लेके यहाँ से देख सकते हैं पूरा hyderabad शहर को। ये मीनार चारों ओर से एक जैसा दिखता है और ऊपर से भी अगर आप शहर को देखेंगे तो पूरा एक जैसा लगेगा। ये देखिए चारों रास्ता, एक रास्ता उधर है, एक इधर, थर्ड इधर एंड फोर्थ मस्जिद की तरफ से। तो चारों ओर एक जैसा दिखेगा, सब कुछ सेम सेम दिखेगा, शहर भी मीनार भी।
charminar के पास की दुकानों में शॉपिंग करना और यहाँ के दुकानदारों से बार्गेन करने का मज़ा ही कुछ और है, क्योंकि अभी सिर्फ 8 बजे हैं सुबह के, ज़्यादा कुछ दुकानें ओपन नहीं हुए। अगर आप शॉपिंग के लिए ही यहाँ आना चाहते हो तो बेस्ट टाइम इवनिंग होगा।
कितने के भैया?
कौन से 500 रुपये कोई भी लियो, 500 रुपये, 550, 600, तीन रेंज के हैं।
कोई भी।
600 वाला भी
और ये वाला
500 रुपये।
दोनों आएगा।
फाइन।
गोलकुंडा आने के लिए आपको बस नंबर 66G लेना पड़ेगा या फिर मेहंदीपट्टनम तक आके वहाँ से चेंज कर सकते हैं। टिकट्स लेने के बाद एंट्रेंस कुछ ऐसा दिखेगा, लंबे लंबे वॉल्स से घेरा हुआ सब कुछ, और ये एंट्री है। गोलकुंडा किला 12वीं शताब्दी में काकतीय राजाओं द्वारा स्थापित किया गया था। उसके बाद 8 द्वारों और 87 बुर्जों वाला यह विशाल गोलकुंडा किला कुतुब शाही राजाओं द्वारा बनाया गया था।
तो अभी हैं हम golkondafort में। इस फोर्ट का ये एक ही एंट्रेंस है जिसको प्रोटेक्ट करने के लिए ये वॉल्स लेयर्स में बनाया है, उससे भी ऊंचा तक। एंड ये फोर्ट वहाँ तक जाता है, बहुत बड़ा है। ये एंट्रेंस है, चलिए देखते हैं अंदर।
कहा जाता है किले की एंट्रेंस में जब कोई क्लैप करता है तो वो जाके राजा के दरबार तक सुनाई देता है। गोलकुंडा किले के पीछे एक पौराणिक कथा है। कहानी के अनुसार एक चरवाहा लड़का एक बार इस पहाड़ी पर चल रहा था, जब उसे एक भगवान की मूर्ति मिली। चरवाहे लड़के और उसके निष्कर्षों के बारे में खबर काकतीय वंश के तत्कालीन शासक तक पहुंच गई। राजा ने तब पहाड़ी पर एक किला बनाने का फैसला किया, जिसे बाद में गोलकुंडा शेपर्ड्स हिल किले के नाम से जाना जाने लगा। किले के अंदर पाए गए अन्य भवन हैं हबशी कामांस, अशला खाना, तारामती मस्जिद, रामदास बंदीखाना, अक्कन्ना मादन्ना के कार्यालय जो राजा के शासन में मंत्री थे, ऊंट स्थिर निजी कक्ष, मुर्दा घर स्नान, नगीना बाग, रामसासा का कोठा, दरबार हॉल, अंबर खाना आदि।
ये है कुतुब शाही के टॉम्स। टाइम मिलेगा तो वहाँ पे भी जाएंगे। ओ तालाब भी है। इंडियंस जहाँ जाएंगे अपना छाप छोड़ के आएंगे। कचरा देखिए, सब डिस्ट्रॉय हो गया ऑलमोस्ट, एवरीथिंग is destroyed. ऊपर कुछ
गोलकुंडा किला में भक्त रामदास का जेल है। कंचर्ला गोपन्ना को भक्त रामदास के नाम से जाना जाता है, जो 17th century के राम के भक्त और कर्नाटक संगीत के संगीतकार थे। वह अक्कन्ना मादन्ना भाइयों के भतीजे थे, जो गोलकुंडा में कुतुबशाही राजवंश के तानाशाह के दरबार में मंत्री थे। गोपन्ना को बाद में तानाशाह द्वारा तहसीलदार के रूप में नियुक्त किया गया था। बाद में उन्हें टैक्स के पैसों से राम मंदिर बनाने पर 12 साल के लिए गोलकुंडा किले में कैद कर दिया गया था और कहा गया था कि भद्राचलम मंदिर निर्माण के 6 लाख प्राप्त होने के बाद ही उन्हें रिहा किया जाएगा। इसी कारागृह के दौरान उन्होंने कई कीर्तन लिखे और दीवार पे चित्र बना के भगवान राम को पूजते थे। ऐसा माना जाता है कि भगवान राम और लक्ष्मण रामदास को रिहा करने के लिए 6 लाख की बकाया राशि का भुगतान करने के लिए आधी रात को रामोजी और लक्ष्मोजी के रूप में तानाशाह के पास आए थे, जिसकी वजह से तानाशाह ने रामदास को रिहा किए। गोलकुंडा एक प्रसिद्ध हीरा बाजार हुआ करता था, जो दुनिया भर के व्यापारियों को आकर्षित करता था। यह प्रसिद्ध कोहिनूर और होप हीरे के साथ साथ the resin diamond, दरिया ए नूर, नूर उल ऐन डायमंड जैसे अन्य डायमंड्स को रखा गया था। हीरे और कपड़े बाजार की राजधानी होने के साथ साथ ये किला उस ज़माने का एक क्लेवर आर्किटेक्चरल प्लान माना गया था, जिसमें advanced acoustic systems, defence systems, सुगंध भरी गार्डन्स और पूरे साल पानी और भोजन की सुविधा शामिल थे। यही मेन रीज़न था औरंगजेब यहाँ रूल करने का।
Oh God, it's so steep. आज तो बहुत लग गई है मेरी।
45 डिग्री धूप में चलने के कारण डिहाइड्रेशन से मैं कोलैप्स हो गई थी। तो मैं एक छोटा टिप देना चाहती हूँ, ऑलवेज़ 2 से 3 बॉटल पानी कैरी कीजिए, एक बॉटल से कुछ नहीं होगा। और साथ में थोड़ा हल्का स्नैक्स और हैट, सनग्लासेस या अम्ब्रेला कुछ भी साथ में रखिए। ये जगह बहुत ही बड़ा है और चढ़ने में बहुत टाइम लगेगा, एनर्जी लगेगा। ऊपर दरबार तक जाने के लिए 2 रास्ते हैं, एक रामदास जेल के तरफ से और दूसरा ये है। तो एक वे में मैं ऊपर गई और दूसरे से नीचे आ रही हूँ।
उस ज़माने के वेपन्स आज भी किले में हैं। हालांकि लगभग 200 साल बाद यह किला बहमनी शासकों के अधीन आ गया। बाद में कुतुब शाही राजाओं ने किले को अपने नियंत्रण में ले लिया और इसे और आगे बढ़ाया। 1687 में यह किला मुग़ल बादशाह औरंगजेब के शासन में आ गया और उनके बाद ये किला कोई और यूज़ ना कर सके, इसलिए इसे पूरी तरह से डिस्ट्रॉय करवा दिया गया था। वर्तमान में गोलकुंडा किला महलों, मस्जिदों और मंडपों का एक जटिल लेआउट है जो दुर्भाग्य से अब खंडहर में है। और कुछ पर्सनल काम से अमीरपेट आ गए, अपॉइंटमेंट टाइम था अभी। इनकेस आप कोई short term long term course करना चाहते हो तो Ameerpet have many options. इतना घूमने के बाद खाना तो बनता है, क्योंकि मुझे ज़्यादा मसालेदार बिरयानी नहीं खाना था, इसलिए ये वाला चूज़ की हूँ। अकेले घूमते हुए मुझे इस शहर में 20 घंटे हो चुके हैं और भारत में यहाँ सुरक्षा के साथ कोई समस्या नहीं है। मेरे अनुभव के अनुसार आपको अपने आसपास और आसपास के लोगों के बारे में अधिक जागरूक होना होगा और अपने सामान के सावधान रहना होगा। हमेशा कम सामान ले जाएं और बैकपैक जैसी बैग्स को सामने की तरफ पहन लें। हमेशा पब्लिक प्लेसेस या लेडीज़ वेट हॉल में ही रुकें और स्ट्रॉन्ग और साहसी बनें। अगर गड़बड़ लग रहा है तो नज़दीकी पुलिस को संपर्क करें या किसी से भी हेल्प मांगने की हिचकिचाए नहीं। तो आज के लिए बस इतना ही, क्योंकि मेरे मोबाइल की बैटरी सिर्फ 8% बची है और स्टेशन जाने तक मुझे ये बचाना होगा। तब तक के लिए बाय बाय।